हेलो दोस्तों दोस्तों अक्सर किसी पार्क या किसी गार्ण में धंते हुए हमें बहुत सारे स्प्रेट पौध है ऐसे मिल जाते हैं जिसके फूल जो है काफी अट्रैक्टिव और काफी फोस्वरत दिखते हैं इसी प्रकार का ये एक ऐसा होधा है आएए दोचते हैं कि संदर है आएए देखते हैं कि दोस्तों इसका पौधा मुझे तम बिला जब मैं एक दिन सुबह की वक्त एक दिन गार्डन में टहल रहा था दिखने में इसका फोल मुझे कुछ अलग और बेहदी खुफसूरत लगा जो मेरे मन को छूग गया और विचार आया कि क्यों ना इसके बारे में आप सब को भी बताया जाए कि आखिर इसका क्या नाम है दोस्तों इसका मूल स्थान तो अभी तक अग्याद है ये दिखने में आपको गुल मोहर के बोधे जैसा लगेगा और शायद गुल मोहर के फूलों और पत्तियों में इसी समानता के कारण इसे लिटल पाइंसियाना भी कहा जाता है इसकी उचाई लगवक्तीं से चार मीटर तक होती है इसका उपयोग में रूप से डेकोरेटिव परपस के लिए किया जाता है दोस्तों कुछ पब्लिकेशन के अनुसार ऐसा माना जाता है कि इसकी लगवक्त सत्तर से 165 स्पीसिज मौझूद है दोस्तों इसका जैनरिक नेम एक प्रसिद्ध फीजिसियन फिलोसफर और बोटैनिस्ट एंड्रियाई से सल्पाइनो के नाम पर रखा गया है जिसका नाम है सेसल पीनिया दोस्तों इसके फूलों के बनावट आपको मौर के सिर पर लगी कलगी जैसी दिखती है और शायद इसी लिए किसी बिद्वान ने इसका नाम मौर का फूल रखा है तो आईए दोस्तों देखते हैं हम इसे और करीब से जो आपके मन को निश्चित रोप से छू जाएगा वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आईकन दवाना ना भूलें जिसे आप तक और भी ऐसे मन को छूने वाले फूल पहुंसते रहें धन्यवाद करें हैं करते हैं कर दो दो हुआ है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो